क्या आपके शरीर पर टैटू है? अगर है तो आपको कैंसर होने वाला है। जी हाँ, हाल ही में हुई रिसर्च के मुताबिक टैटू की स्याही में कार्सिनोजेनिक और कैंसर पैदा करने वाले तत्व पाए गए हैं। टैटू की स्याही में जो फ्रेगनेंस डाला जाता है वो अमीन, पॉलीसाइक्लिक और हाइड्रोकार्बन मेटल से बने होते हैं। ऐसे में अगर आप टैटू बनवाने के शौकीन हैं तो आपको सावधान हो जाने की ज़रूरत है। और जिन लोगों ने पहले से ही अपने शरीर पर टैटू बनवा रखे हैं उन्हें भी कैंसर होने का खतरा है। साथ ही टैटू आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। साथियों, इस रिपोर्ट को ध्यान से देखिए, क्योंकि इस रिपोर्ट को देखने के बाद आपके मन में टैटू बनवाने का ख्याल कभी नहीं आएगा। साथियों, अगर आप टैटू बनवाते हैं तो आपके शरीर में लिम्फोमा का खतरा 81% तक बढ़ जाता है। स्वीडन में किए गए एक रिसर्च के मुताबिक टैटू blood cancer का जोखिम बढ़ा सकता है। रिसर्च ने 10 साल यानी 2007-2017 के स्वीडिश नेशनल कैंसर रजिस्टर का विस्तार पूर्वक अध्ययन किया। इसमें 20 से 60 साल के उम्र वाले लोगों को शामिल किया गया और स्टडी में पाया गया कि टैटू बनवाने वाले लोगों में लिम्फोमा का खतरा 21% तक बढ़ जाता है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि जिन लोगों ने 2 साल पहले टैटू बनवाया था उसमें लिम्फोमा का खतरा 81% ज़्यादा है। रिसर्च के मुताबिक टैटू के लिए जिस स्याही का इस्तेमाल किया जाता है उसमें पाया जाने वाला केमिकल लिम्फोमा के खतरे को बढ़ाता है। हालांकि इसके कोई सबूत नहीं है, लेकिन दोनों के बीच खास कनेक्शन पाया गया है। साथियों, अगर आप अपने शरीर पर टैटू बनवाने की सोच रहे हैं तो आपको कुछ सावधानियां बरतनी होंगी। अगर आप टैटू के शौकीन हैं तो चिंता ना करें, बस आपको इसे बनवाते वक्त कुछ खास बातों का ख्याल रखना है। टैटू बनवाने के लिए किसी Professional Tattoo Artist को ही चुनें। इसके अलावा जहां पर हाइजीन का खास ख्याल रखा जाता है वहीं पर टैटू बनवाएं। टैटू बनवाते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि टैटू मशीन पूरी तरह से साफ हो और इसमें जो इंक का इस्तेमाल किया जा रहा है वो अच्छे ब्रांड का होना चाहिए। किसी भी लोकल क्वालिटी वाले इंक से टैटू ना बनवाएं। अगर आपको पहले से ही कोई गंभीर बीमारी है तो इसे बनवाने से पहले अपने डॉक्टर या स्किन स्पेशलिस्ट से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, टैटू की स्याही में अक्सर कैंसर पैदा करने वाले पदार्थ होते हैं। सबसे पहले fragrance amine, polycyclic fragrance, hydrocarbon और मेटल टैटू बनाने का जो पूरा प्रोसेस है वह कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी पर असर डालता है, जिससे टैटू की स्याही इंजेक्शन के जरिए डिजाइन बनाती है। लिम्फ नोड्स में पिगमेंट जमा होने के कारण कैंसर का खतरा काफी ज्यादा बढ़ता है। साथियों, टैटू की स्याही खून में मिल जाती है, ऐसे में आपको blood cancer भी हो सकता है। इसलिए सबसे ज़रूरी है कि आपको टैटू बनवाते समय इन बातों का ख्याल रखने की ज़रूरत है। ऐसे में आपको सावधान हो जाने की ज़रूरत है। साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।